सोचा आज मैं आपके लिए कुछ खास यूनिक सा टिप्स लेकर आऊँ, जिससे कि आपका मेहनत और काम दोनों ही आधा हो जाए, पैसा का बचत हो। Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का मेरा पहला टिप बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए गाइस, जब स्विच बोर्ड इस तरह से गंदा हो जाती है तो इसको क्लीन करने के लिए हम तरह-तरह का सॉल्यूशन बनाते हैं और जिसे यूज़ करना थोड़ा सा खतरा बना रहता है। कई बार हम लिक्विड फॉर्म में सॉल्यूशन बनाते हैं और उस सॉल्यूशन को हमें बहुत ही सावधानी से यूज़ करनी होती है, जिस कारण कई बार तो खतरा हो जाती है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक लेके आ चुकी हूँ। आपको लेना है इरेज़र। इरेज़र की मदद से आप स्विच बोर्ड को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन कर पाओगे। बस आपको इतना करना है कि इसको हल्के हाथों से रब करना है। तो इसी तरह से हल्के हाथों से जब रब करोगे ना तो आप देखोगे इसमें लगी हुई जितनी भी गंदगी है वो रिमूव होते जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, वीडियो में देख के आपको समझ में आ ही रहा होगा कि किस तरह से स्विच बोर्ड क्लीन हो रहा है। ये बहुत ही आसान तरीका है और कभी भी जब आपका मन करे तब आप इस तरह से स्विच बोर्ड को क्लीन कर सकते हो। इससे कि आपका मेहनत और टाइम दोनों ही बचेगा, अलग सा आपको सॉल्यूशन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसका सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी, गंदे से गंदे स्विच बोर्ड को आप सेफली क्लीन कर पाओगे। आप एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर करना, एक बार करोगे तो आप बार-बार ज़रूर करोगे। तो इस तरह से क्लीन करने के बाद यानी कि रगड़ने के बाद साफ एक कॉटन के कपड़े से मैंने इसको वाइप कर लिया था। आप देख ही सकते हैं स्विच बोर्ड कितना बढ़िया तरीके से एकदम क्लीन हो चुका है, बस एक इरेजर की मदद से। I hope कि ये आइडिया भी आपका बहुत ही काम आएगा। और अगला टिप भी मेरा क्लीनिंग से रिलेटेड है। तो देखिए गाइस, टाइल्स का जो ये बॉर्डर वाली पार्ट है ना, काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाती है। इस तरह से इसमें इतना गंदगी भर जाती है ना, जो ब्लैक ब्लैक दिखने लगती है, जो बहुत ही ख़राब लगता है और इसको क्लीन करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक आपको लेना है हार्पिक। जी हाँ, हार्पिक ले लीजिए और हार्पिक को इस तरह से टाइल्स का बॉर्डर में अच्छी तरीके से पहले लगा देना है। लगाने के बाद कुछ देर के लिए छोड़ दीजिएगा। उसके बाद एक पुराना टूथब्रश ले लीजिएगा और टूथब्रश की मदद से हल्के हल्के से इस तरह से इसको रब करना है, जिससे कि आप देखिएगा एकदम से मिनटों में इस मतलब बॉर्डर में जितनी भी फंसी हुई गंदगी है, मैला है, ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है वो रिमूव हो जाएगा। रिमूव होने के बाद आप एक गीले कपड़े से इस तरह से पोंछ लीजिएगा, तो फिर आप देखिएगा बहुत ही अच्छी तरीके से इसका जो बॉर्डर है वो क्लीन हो जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हो। बहुत ही यूज़फुल टिप है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक प्लेट में कच्चे चावल के कुछ दाने। अब चावल के दाने को लेकर के मैं क्या करूँगी, इसमें मैं मिलाऊंगी टेलकम पाउडर। आपके पास जो भी ब्रांड के टेलकम पाउडर है आप उसको ले लीजिए, चावल में इस तरह से स्प्रिंकल कर दीजिए। स्प्रिंकल करने के बाद आप इस तरह से मिला लीजिए, मतलब अच्छी तरीके से इसको मिला देना है पाउडर और चावल को, ठीक है। अब मिलाने के बाद ये एक सॉल्यूशन बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसको डालूंगी इस तरह का एक सॉक्स में। आपके पास पुराना सॉक्स या प्यारलेस सॉक्स तो होगा ही, तो उसमें आप इस तरह से डाल दीजिए चावल को, ठीक है।
और इस तरह से चावल को डालने के बाद अब हम क्या करेंगे, सॉक्स में लगाएंगे एक गांठ। तो ये एक सॉल्यूशन, तो इस सॉल्यूशन को मैं कहाँ पर रखूँगी, इसको मैं रखूँगी अलमारी में। अलमारी में जैसे कि हम साड़ी या कपड़ा वगैरह रखते हैं तो आप देखे होंगे सीलन का बदबू आती है, कई बार सीलन लग जाती है, तो उसको रिमूव करने के लिए ये सॉल्यूशन बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इस तरह से मैं क्या करूँगी, हैंगर में जो साड़ी टंगा हुआ है उसमें सॉक्स को मैं रख दूँगी। चावल जो है वो सीलन को सोक करने में बहुत ही यूज़फुल है और टेलकम पाउडर जो कि है वो बैड स्मेल को रिमूव करने में बहुत यूज़फुल है। दोनों का ही मिक्सचर बहुत ही गजब का होते हैं। तो इस तरह से आप चाहे तो अलमारी में रख लीजिए या तो फिर किसी बैग में अगर कपड़े को रखते हो, साड़ी वगैरह को रखते हो तो वहाँ पर भी आप रख सकते हैं। इससे कि सीलन और बैड स्मेल दोनों ही ख़त्म हो जाएगा। बहुत ही यूज़फुल टिप है। और मेरा अगला टिप दाल को लेकर है, जिससे कि आपका काम बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि बहुत लोगों को कुकर की बनी हुई दाल बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है, खाना ही नहीं चाहते हैं, जिस कारण कढ़ाई या तो फिर भिगोना में दाल बनाना पड़ता है। इससे कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है दाल बनने में और ऊपर से गैस खर्च भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक लेके आ चुकी हूँ, जिससे कि कढ़ाई में भी अगर आप दाल बनाओगे तो एकदम फटाफट से बन जाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले दाल को आप अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए, अच्छी तरीके से धो लीजिए। धोने के बाद कैसरोल में दाल को डाल दीजिए। डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे खौलता हुआ गर्म पानी। ध्यान रखिएगा पानी बहुत ही ज़्यादा गर्म होना चाहिए, एकदम से बॉयल पानी डालना है। और गर्म पानी डालने के बाद हल्दी, नमक या मसाला वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है। हल्दी अगर डाल दोगे ना तो दाल जो है ना वो नहीं पकेगा। तो बस तुरंत आपको क्या करना है, लीड बंद कर देना है। और फिर आप तीन से चार घंटे के बाद देखेंगे दाल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका होगा और साथ ही में आधा दाल बॉयल हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने इसको लगभग चार घंटे के लिए रखा था और अब मैं आपको दिखाती हूँ एक दाल को इस तरह से मैं प्रेस करके दिखाती हूँ। देखिए गाइस कितना बढ़िया तरीके से ये सॉफ्ट हो चुका है और आधा पक चुका है, क्योंकि एक तो हमने इसको कैसरोल में रखा हुआ था और दूसरा तो इसमें गर्म पानी डाला हुआ था, जिस कारण दाल सॉफ्ट हो, होने के साथ साथ दाल इस तरह से आधा से ज़्यादा पक भी जाते हैं। लेकिन याद रखिएगा हल्दी इसमें मत डालिएगा, हल्दी डालने से दाल इस तरह से सॉफ्ट भी नहीं होगा, पकेगा भी नहीं। बहुत ही यूज़फुल टिप है। अक्सर होता है ना कि सुबह का जल्दबाजी में हम जब नाश्ता बनाते हैं तो हमें बहुत ही हड़बड़ी होती है, उस टाइम के लिए ये आपका बहुत ही काम आएगा। आप चाहें तो रात में भी इस तरह से दाल को कैसरोल में डाल के रख सकते हैं। और देखिएगा मॉर्निंग में इस तरह से दाल बनके तैयार हो जाएगा। अब इसको पकाने में मुश्किल से एक से डेढ़ मिनट लगेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको कढ़ाई में डालेंगे, पानी ऐड करेंगे और इस टाइम आप चाहें तो जो भी मसाला ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। अब हम दाल का एक बॉयल आने तक इसको पकाएंगे। देखिए गाइस दाल का एक बॉयल आ चुका है। जब एक बॉयल इस तरह से दाल का आ जाएगा तो आपके पास जो करछी है उसकी मदद से इस तरह से प्रेस करते जाइएगा। इससे आप देखिएगा दाल जो है ना वो बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा।
बहुत ही यूज़फुल टिप है और इसके थ्रू आप कम से कम टाइम में दाल बना के तैयार कर लोगे, आप टाइम बचा पाओगे, साथ ही साथ आपका मेहनत भी बहुत बचेगा। है ना यूज़फुल टिप? I hope ये टिप आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। अगला टिप फ्रिज से रिलेटेड है, क्योंकि गर्मियाँ आते ही हम बहुत ज़्यादा फ्रिज का यूज़ लिया करते हैं, चाहे वो नॉर्मल फ्रिज हो या तो फिर फ्रीज़र। लेकिन एक गलतियाँ हम हमेशा करते हैं, जब हमें फ्रीज़र में सामान रखनी होती है ना, तो कंटेनर में लेकर के इस तरह से डायरेक्ट हम सामान को रख देते हैं, जिस कारण आप देखे होंगे ये स्टिक हो जाता है और जल्दबाजी में जब हमें सामान निकालना होता है ना, तो हम निकाल नहीं पाते हैं, इसलिए हमें फ्रिज को डिफ्रॉस्ट करना पड़ता है। तो थोड़ा सा झंझट वाली काम हो जाता है। तो इसके लिए एक छोटा सा जुगाड़ू उपाय लेकर आ चुकी हूँ। ऐसा हम क्या करें ताकि सामान भी अच्छे से रखा जाए और ये स्टिक ना हो और फ्रिज को डिफ्रॉस्ट भी बार बार ना करना पड़े। इसके लिए छोटा सा उपाय है, आपको लेना है मैट। आप चाहे तो फ्रिज मैट भी ले सकते हैं, हम तो नॉर्मल फ्रिज में फ्रिज मैट लगाते ही हैं, लेकिन फ्रीजर में भी इस तरह से आप मैट लगाया करें। और अगर आपके पास मैट नहीं है तो आप मोटा सा पॉलीथीन भी इस तरह से बिछा सकते हैं। ऐसा करने से ये होगा कि आप जो भी सामान इस तरह से फ्रीजर में रखोगे वो नीचे से स्टिक नहीं होगा और आपको जब लेना होगा ना, निकालना होगा, इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से इसको निकाल पाओगे। तो ये छोटा-छोटा टिप्स अपना के हम अपने काम को आसान बना सकते हैं, जिससे कि हमारा काफ़ी हद तक परेशानी दूर हो जाती है। I hope ये आइडिया भी आपको बहुत पसंद आएगा। सो गाइस, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। I hope आप सभी को आज का वीडियो यूज़फुल लगा है। वीडियो यूज़फुल लगने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा। चैनल पे न्यू यानी कि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.